चलिए बढ़ते हैं खबरों में आगे। gorakhpur में सीएम योगी आदित्यनाथ कल डोर टू डोर प्रचार करने गए थे और इस दौरान भाटिया फैमिली से मुलाकात भी की थी। हमारे संवाददाता ने भाटिया फैमिली से खास बातचीत की। भाटिया फैमिली ने कहा कि हिंदू उन्हीं से है और हिंदी उन्हीं से है, और क्या कुछ कहा उन्होंने, आइए आपको सुनवाते हैं।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और अब gorakhpur के जो कैंडिडेट हैं, ये लगातार उन्होंने आज सुबह से जो है door to door campaign start किया। आ, मेरे साथ वो सारे परिवार वाले हैं जिनको आज योगी आदित्यनाथ मिले हैं। आइए इनसे बात करते हैं। ये बताइए, आज जब आप सब लोगों को मिल रहे हैं, ये एरिया लग रहा है कि यहाँ पे सारे सिख समुदाय के लोग रहते हैं, तो क्या एक मैसेज कन्वे किया?
उन्होंने यही मैसेज किया है कि हिंदू उन्हीं से ही है, हिंदी उन्हीं से है और हमारा सब उन्हीं से ही है। वही हमारे अभिभावक है और <laughs> वही आएंगे।
वो कहते हैं सनातन धर्म ही हमारा परिवार है, लेकिन पहले की सरकारों ने कोई काम नहीं किया है। कोई डेवलपमेंट नहीं था, लाइट नहीं थी, पानी नहीं आता था, चोरी अराजकता गुंडागर्दी सब होती थी। लेकिन अब हम सब महिलाएं भी सुरक्षित हैं। सबसे बड़ी बात है लाइट आती है, पानी आती है, कोई डर नहीं है, कोई कुछ नहीं है। बेटियां कभी भी कहीं जा आ सकती हैं, रात बिरात जाना पड़े आ सकती। सबसे बड़ी बात है कि आज जो निचला तबका है, निम्न जाति के लोग हैं, वो लोग भी अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए तत्पर हैं। वो कहते हैं अब हम अपने बच्चों से काम नहीं कराएंगे, हम अपने बच्चों को पढ़ाएंगे। ये सब योगी जी की ही then है।
ये बताइए, लॉ एंड ऑर्डर में क्या वाकई में ऑन ग्राउंड सिचुएशंस इंप्रूव हुआ है? आप पहले जब स्टेप आउट करती थी तब क्या आप डरती थी और अब भय नहीं है?
बहुत ज्यादा इम्प्रूव हुई है। यस, तब मन में, हाँ हाँ, तब मन में हल्का डर लगता था निकलने में। मैं खुद एक स्कूल में जॉब करती हूँ, बट पहले में और अब में बहुत फ़र्क है। अब मैं बेहिचक कहीं भी जा सकती हूँ बिना डर के, रात में भी कहीं भी हम लोग जा सकते हैं, पार्टी कर सकते हैं। बट पहले वो सब चीज़ें मैं नहीं हो सकती थी जो अब हुई हैं। और मेट्रो अब हमारी, पहले हमारा gorakhpur एक गांव टाइप का था, लेकिन अब वो सीरियसली एक सिटी हो गया और वो।
तो आ, हम जो है आ, इस इलाके में आ, आए हैं। मोहद्दीपुर इस इलाके का नाम है, gorakhpur में है पड़ता है ये इलाका, जहाँ पे योगी आदित्यनाथ इन्होंने डोर टू डोर कैंपेन किया। और आज जब इन लोगों से बातचीत की तो उन्होंने बताया कि कैसे ऑन ग्राउंड इन रियलिटी उनके हिसाब से चेंजेस आए हैं। gorakhpur को एक प्रोमिनेंस मिला है, gorakhpur को लोग एक्नॉलेज करने लग गए, फिर क्यों ना वो मेट्रो हो, क्यों ना वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन हो, इन सारी चीज़ों से कई इम्प्रूवमेंट्स आई हैं। और आ, आ, कैसे ये सारे लोग, यहाँ के लोग जो है वो उन्हें सपोर्ट करते हैं। gorakhpur के मोहद्दीपुर इलाके से वीडियो जर्नलिस्ट अंकित रठानी के साथ मैं उर्वशी खोना, इंडिया न्यूज़ के लिए।